हेलो गाइस, मैं Manoj Bhagat Bankers Garden Pro में आपका स्वागत करता हूं और आज का क्लास शुरू करता हूं। गाइस, आज का जो क्लास है वो arithmetic बेस्ड है, जो कि quant के लगभग, अ, लेंदी सेक्शन माने जाते हैं। गाइस देखिए, arithmetic को सॉल्व करने का भी कुछ, अ, स्पेशल approach होता है और जब आपको वो approach आएंगे तो ही आपको बेनिफिट मिल सकेगा एग्जाम में। गाइज होता क्या है कि जितना भी approach है पहले तो उसे जान लेना है, क्योंकि जिस स्टूडेंट से आपका कंपटीशन है वो उसे जान रहे हैं। तो जितनी भी approach हैं आप अगर उसे जान लेते हैं तो बाकी जो क्वेश्चन बच जाता है जो कि बिना approach से बनता है, जिसका कोई शॉर्ट ट्रिक नहीं होता है बनाने का, तो रेस्ट ऑफ द स्टूडेंट भी वही ट्रिक से बनाएंगे, आपके कंपटीटर भी और आप भी बनाएंगे। तो जो सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट बात है वो क्या है कि जो ट्रिक से बनने वाला क्वेश्चन है उसे आपको ट्रिक से ही बनाना होगा, अदरवाइज आप कहीं पीछे छोड़ दिए जाएंगे। तो गाइज जो भी क्वेश्चन arithmetic का मैं लूँगा गाइज उसे मैं ट्रिक से सॉल्व करूँगा और बहुत ही बेहतरीन approach होगा, शॉर्ट approach होगा और उससे बेटर approach कुछ नहीं हो सकता है। तो गाइज चलते हैं और बिना टाइम को वेस्ट किए सेशन को शुरू करते हैं। तो देखिए गाइज, टोटल पांच क्वेश्चन लिए हैं, तो उसमें से पहला क्वेश्चन को रीड करते हैं। क्या बोला गया, what will be the ratio of petrol and kerosene in the final solution formed by mixing petrol and kerosene that are present in three identical vessels in the ratio four is to one, five is to two and six is to one respectively. जरा ध्यान दीजिएगा, थ्री आइडेंटिकल वेसल है। तो पहले एक नंबर को सॉल्व करते हैं। तो देखिए सबसे पहला चीज़ क्या बोला गया कि थ्री आइडेंटिकल वेसल है, तो आपको क्या करना होगा, पहला वेसल के लिए लिखना होगा फोर इज टू वन, दूसरा वेसल का जो रेशियो है आपको लिख देना होगा फाइव इज टू टू, और तीसरा वेसल का जो रेशियो है उसे भी लिख देना होगा वो है सिक्स इज टू वन। अब गाइज इसको सॉल्व करने का सबसे बेस्ट approach क्या है कि ये दोनों को ऐड कीजिए, रेशियो को फाइव लिखिए यहाँ, फाइव और टू को ऐड कीजिए सेवन लिखिए यहाँ, सिक्स और वन को ऐड कीजिए सेवन लिखिए यहाँ। गाइज सेवन सेवन और फाइव का एलसीएम लीजिए जो होता है कितना, थर्टी फाइव। अब थर्टी फाइव जो एलसीएम आपका आ गया, उस थर्टी फाइव को इस फाइव से काटिए, आता है क्वोशेंट सेवन, सेवन से मल्टीप्लाई कर दीजिए। इस सेवन से उस थर्टी फाइव को काटिए, आता है क्वोशेंट फाइव, उस क्वोशेंट फाइव से इसको मल्टीप्लाई कर दीजिए।
सेम हियर गाइज, यहाँ भी पाँच से ही मल्टीप्लाई करना होगा क्योंकि यहाँ भी सेवन से काटना पड़ रहा है। अब क्या करना है गाइज, इस सेवन से ये दोनों रेशियो को मल्टीप्लाई कर देना है। तो ये हो जाएगा गाइज आपका क्या, सात चार अट्ठाईस, सात एक सात, पाँच सात जा पाँच पाँच जा पच्चीस, गाइज कितना हो जाएगा ये, पाँच पाँच जा पच्चीस हो जाएगा, पाँच पाँच जा पच्चीस, पाँच दुए दस, और ये हो जाएगा गाइज छः पाँच जा तीस और पाँच के पाँच। तो ये अब आपको क्या करना है, कुछ नहीं करना है, क्योंकि थ्री आइडेंटिकल वेसल था इसीलिए ये करना पड़ा। ठीक है गाइज, जब आइडेंटिकल वेसल हो ना तभी आपको ऐसा करना। आइडेंटिकल वेसल से मतलब ये कि तीनों ही वेसल का अनुपात, वॉल्यूम एक है, मतलब तीनों में अगर फुल कैपेसिटी में डाल दिया जाए तो इक्वल वॉल्यूम में आएगा, तो ये फॉर्मूला लगता है और ये अप्रोच लगता है। अब इसको क्या करना है गाइस, सिंपली ऐड कर देना है। Eight five thirteen plus zero is thirteen, carry one, now two plus one three, two five plus three is eight, eighty three, और ये इज टू होगा गाइस, क्या होगा, इज टू होगा, ये सब इज टू है। दस सात सत्रह और पाँच बाईस, गाइस यही है आंसर। देखिए कितना आसानी से ये बना। अगर आप इसको लेंदिएस्ट वे में बनाइए तो बनाइए आप बेसिक अप्रोच से, ये प्री में काम नहीं आता है, बेसिक अप्रोच मेंस में काम आता है। जानना तो बेसिक अप्रोच से ही है, बेसिक आपका क्लियर होगा तभी आप शॉर्ट ट्रिक को समझ पाइएगा, हालांकि कभी-कभी ऐसा नहीं भी होता है। तो गाइस सेकेंड नंबर को करते हैं। देखिए सेकेंड नंबर को हम लोग कर ले जाएंगे शायद, ये जो जगह है इसमें। तो गाइस सेकेंड नंबर में क्या बोला गया, the ratio of the ages of Anubha and her father. Anubha और उसकी माँ के एज का रेशियो कितना दिया है गाइज, वन रेशियो टू दिया है। आपको क्या लिखना है गाइज, यहाँ अनुभा लिखना है और मदर्स के लिए एम लिख देना है। आपको क्वेश्चन करने से मतलब है, ज़्यादा फ्रेमिंग नहीं करना है एग्जाम में। वन इज टू टू कीजिए गाइज। और यहाँ पे क्या बोला गया, after six years the ratio of their ages will be eleven is to twenty. तो six years after their ages will be eleven is to twenty. Guys यहाँ पे क्या करना है, यहाँ पे रेशियो को ऐसा करना है, घटा लेना है। वन हो गया, यहाँ भी घटाइए नाइन हो गया। अब क्या करना है गाइज, नाइन से इसको ये दोनों रेशियो मल्टीप्लाई होगा, यहाँ आपको नाइन से मल्टीप्लाई कर देना है और यहाँ आपको वन से मल्टीप्लाई कर देना है गाइज। तो ये हो जाएगा आपका नाइन वन जा नाइन, नाइन टू जा एटीन, और ये हो जाएगा गाइज आपका इलेवन वन जा इलेवन और ट्वेंटी वन जा ट्वेंटी। अब देखिए ये डिफरेंस को देखिए, ये दो डिफरेंस को दे रहा है, nine to eleven, eighteen plus two is twenty.
तो गाइज <clears throat> ये टू जो है ना, ये टू किसको रिप्रेजेंट कर रहा है गाइज, ये टू सिक्स को रिप्रेजेंट कर रहा है। तो वन किसको रिप्रेजेंट करेगा गाइज, थ्री को। तो ये जो थ्री आ गया ना, अब थ्री से नाइन को मल्टीप्लाई कर दीजिए, थ्री नाइन या कितना हो जाएगा, निकालना क्या है सबसे पहले वो देख लीजिए। Nine years before what was the respective ratio of their ages, तो प्रेजेंट एज तो निकालना है, तो प्रेजेंट एज तो नाइन और इस टू एटीन ही है ना, यहाँ से वन इस टू टू को अब नहीं लेना, नाइन इस टू एटीन लेना है, क्योंकि डिफरेंस हमने यहाँ से कंसिडर किया है। थ्री नाइन जा कितना हो जाएगा ट्वेंटी सेवन, और थ्री एटीन जा कितना, एटीन थ्री जा कितना हो जाएगा फिफ्टी फोर, कितना हो जाएगा गाइज फिफ्टी फोर। तो ये फिफ्टी फोर हो गया। अब ये जो फिफ्टी फोर हो गया, तो ये जो फिफ्टी फोर हो गया गाइज, अब आपको क्या करना है, <clears throat> नाइन इयर्स बिफोर चला जाना। ये तो, ये तो हो गया कि, ये तो हो गया कि उसका प्रेजेंट एज ना, तो नाइन इयर्स बिफोर रेशियो मांगा है तो नाइन इयर्स बिफोर चले जाएंगे तो ये हो जाएगा एटीन, और नाइन इयर्स यहाँ से भी माइनस कर देंगे, ये हो जाएगा फोर्टी फाइव। अब इसको नाइन से काट देंगे, नाइन टू जाए एटीन और नाइन फाइव जाए फोर्टी फाइव, तो आंसर मेरा टू रेशियो फाइव आ गया। तो गाइज ऐसे करना है, ठीक है। नेक्स्ट हम लोग करते हैं गाइज, देखिए गाइज हम लोग थर्ड नंबर को कर लेते हैं। तो जो थर्ड नंबर में है उसमें क्या दिया गया है कि two vessels A and B contains milk and water mixed in the ratio eight is to five and five is to two respectively. दो वेसल ए और बी था जिसमें कि रेशियो दिया गया था आठ इस टू पाँच और पाँच इस टू दो। देखिए यहाँ एक वेसल ए है मान लीजिए और ये एक वेसल बी है। तो ए में क्या दिया गया है, पाँच रेशियो दो दिया गया है, और बी में कितना दिया गया है गाइज, बी में दिया गया है सॉरी ए में दिया गया है आपका, ए में दिया गया आठ रेशियो पाँच और इसमें दिया गया है पाँच रेशियो दो गाइज, और दोनों को ना मिला दिए एक तीसरे वेसल्स में। तो बोलता है कि find the ratio mixed respectively, मिला दिया गया किसी थर्ड वेसल में। Find the ratio in which mixture A and B are mixed to get a new mixture containing 69 upon three by thirteen percent of milk. कितना परसेंट ऑफ मिल्क? बोलता है कि जो थर्ड वेसल में मिला है ना, तो उसमें रेशियो कितना हमको लाना है कि, अ, किस रेशियो में ये दोनों को मिलाएँ कि थर्ड वेसल में जो, अ, मिक्सचर होगा उसमें, उस मिक्सचर में मिल्क का ratio sixty nine upon three by thirteen होगा। तो सबसे पहले आपको जो ए बी को मिलाएँगे वेसल सी में गाइस, ठीक है, तो वेसल सी में मिलाएँगे। तो वेसल सी में बोलता है कि मिल्क का परसेंटेज कितना है guys, sixty nine upon three by thirteen percent है, ठीक है फ्रेंड। तो sixty nine upon three by thirteen percent है, तो इसको एक बार इसको सॉल्व कर लेते हैं। तेरह नौ जा एक सौ सत्रह और तीन एक सौ बीस, कैरी ट्वेल्व हो गया, तेरह छः अठहत्तर और बारह कितना हो गया गाइस, नब्बे हो गया, और नीचे तेरह परसेंट को हटाएँगे हंड्रेड, ये कटा नाइन बाई थर्टीन आ गया। तो गाइज क्या करना है, इसको एलिगेशन से सॉल्व कर लेंगे। तो देखिए एलिगेशन में हम लोग मिल्क का रेशियो को ले रहे हैं, तो यहाँ से मिल्क का रेशियो क्या दिया हुआ है, यहाँ पे मिल्क एंड वाटर दिया गया है आठ रेशियो पाँच और पाँच रेशियो दो। ये है मिल्क और ये है वाटर, ये है मिल्क, ये है वाटर। तो यहाँ से हम लोग ले लेते हैं, देखिए ये हो गया आपका मिल्क, इसमें से हो गया आठ भाग कितना में से, तेरह भाग में से, और दूसरा वेसल बी में मिल्क हो गया पाँच भाग कितना में से, पाँच और दो सात में से। अब जो थर्ड में जो मिलाए हैं तो उसमें जो मिल्क है वो नाइन आया है कितना में से, थर्टीन में से। तो निश्चित रूप से जब थर्टीन में हम लोग नाइन माइनस करेंगे तो फोर आएगा जो, और वही फोर कितना होगा, क्या होगा, वाटर का पार्ट होगा। बट हम लोग मिक्सचर एलिगेशन लगा दिए हैं तो एलिगेशन में मेरा काम यहाँ से बन जाएगा। एलिगेशन में क्या होता है कि इसमें से, इसमें क्या करते हैं कि इसमें से एक बड़ा होता है इससे, ये दोनों में से कोई एक बड़ा होगा इससे और कोई एक छोटा होगा इससे। तो चेक कर लेना है कि कौन बड़ा है कौन छोटा है। तो आप यहाँ देखिए ये दोनों का बेस में थर्टीन थर्टीन जब दिख रहा है तो ज़्यादा घबराने का ज़रूरत नहीं है। वैसे आप क्या कर सकते हैं, बेस को इक्वल भी कर सकते हैं, बट यहाँ पे हम लोग बिना बेस को इक्वल किए करके निकल जाते हैं। थर्टीन थर्टीन है तो यहाँ हम लोग को साफ दिख रहा है कि ये छोटा है इससे, निश्चित रूप से ये बड़ा होगा। तो बड़ा है तो यहाँ पर क्या कर लेंगे, बड़ा वाला में इस वैल्यू को एक बार घटा देते हैं और इस वैल्यू में ही एक बार छोटा वाला को घटा लेते हैं ये।
तो इसको जब करते हैं तो हम लोग तेरह सात जा इक्यानवे हो जाता है, तेरह पाँच जा पैंसठ हो जाता है, माइनस सात नौ जा तिरसठ हो जाता है और यहाँ से घटाते हैं तो एक बटा तेरह हो जाता है। तो ये देखिए दो बटा इक्यानवे हो गया और ये हो गया एक बटा तेरह और ये तेरह सात बार में इसको जब काट देगा गाइस तो रेशियो मेरा कितना आ जाएगा, टू रेशियो सेवन आ जाएगा। यही है इसका आंसर। ठीक है, नेक्स्ट हम लोग देखते हैं फोर नंबर को करते हैं। फोर नंबर में क्या बोला गया है कि there are two types of coins of denominations rupees one and twenty five paise. The value of these coins in rupees is six less than the total number of coins. Find the number of twenty five paise coins. तो इस क्वेश्चन को कैसे करना होता है, तो ध्यान से देखिए, ये फोर नंबर का यहाँ बन रहा है। बोलता है कि दो तरह का कॉइन्स दिया गया है आपके पास, तो रुपीस वन का जो है मान लेते हैं कि लेट रुपीस वन कॉइन जो है ना वो एक्स है और ट्वेंटी फाइव पैसे कॉइन जो है ना वो कितना है, वाई है। तो बोला क्या है अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन अगर हम देखें तो रुपीस वन कॉइन्स जो है वो कितना है, एक्स है, तो एक्स को वन से मल्टीप्लाई कर देंगे प्लस वाई को वन बाय फोर से मल्टीप्लाई कर देंगे। ट्वेंटी फाइव पैसे है ना इसलिए वन बाय फोर, क्योंकि ट्वेंटी फाइव पैसे one fourth of a rupees होता है। और इस तरह से बोला कि total the value of these coins is a, तो ये टोटल वैल्यू आ गया कॉइन्स का। अब ये कॉइन्स का वैल्यू बोलता है कि टोटल नंबर ऑफ कॉइन्स है सिक्स लेस है, total number of coins x plus y ही है और उसमें सिक्स लेस कर देंगे। इसको सॉल्व कर लेंगे गाइज, तो ये हो गया x plus y by four बराबर एक्स प्लस वाई माइनस छः। ये देखिए एक्स एक्स कट गया, वाई में वाई बाई फोर में ये देखिए सिक्स को इधर ले आते हैं और वाई में वाई बाई फोर को घटाते हैं तो थ्री वाई बाई फोर आ गया, थ्री टू जा ये सिक्स हो गया और वाई बराबर चार दो आठ हो गया, तो आठ, वाई बराबर आठ आ गया। ट्वेंटी फाइव पैसे कॉइन्स कितना है, आठ है। लगे हाथ हम लोग फाइव नंबर को नीचे कर लेते हैं। देखिए इसका सॉल्यूशन, और solution contains ten percent of salts by weight. ठीक है, on evaporation fifteen litre of water evaporates and now concentration of salt becomes twenty percent. Find the initial quantity of solution. क्या बोला गया था कि जब हम लोग पानी में नमक का मिक्सचर मिश्रण बनाते हैं, कंसंट्रेशन होता है कंसंट्रेशन, तो हम लोग क्या करते हैं, पहले दस लीटर पानी लिए, एक के जी एक के जी उसमें डाल दिए सॉल्ट। ठीक है, तो ये हो गया क्या ten by ten one is to eleven हो गया अभी सॉल्ट। लेकिन हम वाटर वाटर को इवेपोरेट करा देते हैं, गर्म कर देते हैं, और हम उससे दो के जी वाटर को इवेपोरेट करा दिए, तो क्या नमक इवेपोरेट हुआ? नहीं ना, नमक तो सेम ही रहा। तो उसी फंडामेंटल्स को लगा के इस क्वेश्चन को सॉल्व कर देने वाले हैं। ठीक है, short and best approach. Ten percent था शुरू में, तो टेन परसेंट का मतलब हो गया, देखिए क्या बोला गया कि सॉल्ट है और क्या है, वाटर है। तो solution content ten percent of what, salt.
टेन परसेंट सॉल्ट्स का मतलब टेन परसेंट का मतलब होता है क्या गाइज, वन बाई टेन। तो मान लीजिए कि अगर टेन परसेंट का मतलब क्या होता है, वन बाई टेन, तो वन बाई टेन, ठीक है ना। तो वन अगर सॉल्ट है तो वाटर कितना है, नाइन है। अब जब इसको गर्म कर दिए, कंसंट्रेट कर दिए, तो अब सॉल्ट कितना हो गया, ट्वेंटी परसेंट, तो वन बाई फाइव हो गया, सॉरी, तो वन बाई फाइव जो हो गया, तो अब इसको क्या करना है, ये वन बाई फाइव आ गया, तो ये हो गया अब वन और ये हो गया अब फोर, ये देखिए फोर हो गया। सॉल्ट हमेशा हमको क्या रखना है, इस अप्रोच में सेम रखना है, तो सेम है, यहाँ पर इक्वल दिख रहा है। इसको कहीं कॉफिशिएंट को कहीं मल्टीप्लाई करने का कोई ज़रूरत नहीं। यहाँ डिफरेंस कितना है, पाँच का डिफरेंस है, तो यही पाँच जो रिप्रेजेंट कर रहा है वो किसको रिप्रेजेंट कर रहा है, फिफ्टीन लीटर को रिप्रेजेंट कर रहा है। तो वन किसको रिप्रेजेंट करेगा, थ्री लीटर को रिप्रेजेंट करेगा। तो find the initial quantity of solution, तो ये जो थ्री लीटर है वन का वैल्यू है, तो इनिशियल कितना है, नाइन प्लस वन इज पर टेन, तो कितना हो जाएगा, ये थोड़ा ज़्यादा नीचे चला गया लगता है। देखिए गाइस ये जो पाँच आया ना, ये पाँच किसको रिप्रेजेंट कर रहा है, पंद्रह लीटर को रिप्रेजेंट कर रहा है, तो वन किसको करेगा, थ्री लीटर को। तो टोटल कितना है, nine plus one ten, ten को इसको करेगा थर्टी लीटर को, तो थर्टी लीटर ही आंसर हो गया मेरा। तो गाइज बने रहिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट डे।